हेलो फ्रेंड वेल्कम टू इंडिय एजुकेशन हम इंडिय एजुकेशन हम में आपका स्वागत है मैं हूँ सिदाल्थ मैं आपको आज कराऊंगा जन्रलिस्ट इडिज पार्ट 3 के कोशन्स पार्ट बन और पार्ट 2 मैं करा चुका हूँ अगर आपने वीडियो नहीं देख हुआ फ़ीड चीफ ऑफ्ट मुनिशीफभल कॉपरेशन नगर निगम का अध्यक्ष संवन होता है प्राइम निस्टर सरपंच, गवेर्नमेयर मेर मेर होता है नगर निगम नगर पालिका का अध्यक्ष नहां रखेगा नगर निगम से लवक सट्राइश गहरन्या इंग्स क तेंग कवसी सरकार महलाओं को मेल चाहिएं को고 आज कल भारत में कांस्ट जाती बादी को बढ़ावा देने वाली सरकार एक धर्म को बढ़ा देने वाली सरकार इसका सहीतर होगा मैंने आपको बताया क्योंसी होगी स्वीडन स्वीडन में तो फिसकी पहली भी सरकार थी नेक्स सोस्चन है वाँस रस नमले भी वाँस देम मैक्समाम पीरिएड for which the vice president can act as the president in case of vacancy in the prime minister's office president office sorry president office अगर president की university में vice president काम करता है तो वो कितने समय तक कर पाएगा कितने समय तक वो कर सकता है president है जैसे माली जे शुट्टी पर है या president president किसी कारण बस अपनी पोस्ट पर नहीं है तो प्रेजिट्ट के इनपरस्टी में बाइस प्रेजिट्ट काम करेगा वो कब तक करेगा कब तक करेगा 3 months, 6 months, 1 year, he cannot act as a president इसका सही उत्तर होगा 6 months, 6 months तक वो कारी कर सकता है president कितरह है और 6 months के अंदर-अंदर election होने से ही है president के यह हमारी समयदान में दिखा गया है इस समय कितनी भासाओं को मानित दी गई है तो इसका सहित्तर होगा 22 22 बाइस भासा है शबी कि इसकी राज्ट भासा है हिंदी भी उसकी रास्ट भासा नहीं है question number five the first मैसूर वार fought in fought in Heather Ali in 1776 to 69 AD came to an end by the एक युद हुआ था मैसूर वार या मैसूर युद मैसूर का प्रिथम युद मैसूर का प्रिथम युद हुआ था British या जिसे हम अंग्रेज बोलते हैं और Heather Ali के बीच में और यह हुआ था यह चलाता है 1767 से 1769 के बीच में तो वो जब वो युद हुआ था तो वो एक किस संदी के द्वारा खतम हुआ था इसका सहीत्तर होगा options देखिए treaty of pondicherry treaty of madras treaty of मैसूर और non next question की तरफ चलते हैं question number six है सेर्षा defeated हुमायू and captured गौर इन पैटल उफ सेर्षा ने हुमायू को किसी उद्व में हराया और गौर पर कब-कब जगिया था किसी उद्व में हराकर गौर पर कब-कब जगिया था options देखिए घागरा यहां चार question तो चार question complete होते हैं ध्यान रखिए का चार नहीं पांच question को आप मान सकते हैं घागरा घागरा का युद 1529 में कब हो था 1529 में चौसा 1549 में पानीपत 1526 में जो की बाबर और राजपूतों के पतर लड़ा गया था खानवा 1527 में ध्यान रखिए का युद्ध की सन आप याद रख सकते हैं याद करनी ही चाहिए आपको घागरा चौसा पानीपत और खानवा इसका सही उत्तर होगा चौसा का युद्ध जो जिसमें सेरसा ने हुमायू को बहुत बुरी तरह से हराया था और गवर्पर कपज़ा किया था जो की 1549 में होता ने एक प्लूरा इस दो कवरिंग आफ प्लूरा एक प्रोटीन होता है जो की कवर करता है किसे कवर करता है और औक्स दे रखे हैं लंग्स लीवर किड्नी और हार्ट इसका सहीतर होगा लंग्स फेफड़े फेफड़े को एक जिल्ली होती है प्लूरा नाम की वह उसे कवर करती है फेफड़ों को ऊपर से नेक्स्क्क्रोश्चन है सोलर एकलाइप्स और और यह है सन प्रत्वी और सन के मद्ध हमारा अगर मून आ जाए तो यह सोलर एकलाइप्स की कंडिशन बन जाती है जिसमें मून की चाया प्रत्वी पर पढ़ती है यही सोलर एकलाइप्स की कंडिशन है और इसका अगर उल्टा करने हैं यहांपर सन है यहांपर अर्थ है यहांपर मू है और मून की अर्थ की चाया मून पर पढ़ती है तो यह चंद्रगहर पढ़ता है लूनरे लाइप अप्सन देखें तरह के नौट लेए ओन दे लाइन जॉइनिंग दे अर्ट बी दा मून कम से बिट्वीन दे सन एंड अर्थ इसका उतर सही होगा अंसर भी चंद्रमा प्र प्रियू ट्रदिटे इन फोग्स और कि टाइप स me किस प्रकार की इमस्न प्रकार पाई caring 5 जाती हैं लचए डायट करन टीन cabinet सौंटला सबसे बड़ा यूनिट है अपका दूरी का सबसे बड़ा यूनिट है इसे हम लाइट को डिफाइन कर सकते हैं एक बर्स में चली गई प्रकास की दूरी कोर्शन नंबर 11 है medicine of quinine is provided by quinine एक दबाई का नाम है जो कहां से मिलती है औप्सेंस दे रखें सिंकोना प्लांट मनी प्लांट उकलीप्टर क्लांट अल अफदी इसका सही उत्र होगा सिंकोना प्लांट से कुना मिलता है किन किस काम में आता है या आपको पता है पता ही होगा म मलेरिया की दबाईस Izzy दबाई बहुत शारी मन्तीय लेकिन में लियुक्ली wat दबया के ही काम में आती यूकिलिप्टना मुझे नहीं पता आपको अगर पता हो ताप मेरे को जरूर बता ने की किस्ट करने क्योंब्स रोकिंपने क्या काम होता है कि कमेंट सेक्षन में बताएगे का मुझे कोसे नमबर 12 है अगर आप सोने अगर आपने जोगरिफी में थोड़ा सध्यान दिया है तो आप बता सकते हैं बहुत इजी ली क्योंकि सोने की रिक्तर खान करनाटका में ही पाई जाती है जानर के तो इसका सेतर गनाटका कोलार की कोलार की खान भी एक परश्ति खान आप करनाटका में पाई आती हका हट्टी फ्रहती पॉराचीन जाती है काफी समय से ओर ऑब 252 7800 पहले जी है को पराचीन खान मानी जाती है को श्राइब फो किए अब्जेक्ट एट्रेस्ट विल बिल रीमें एटरेस्ट एड एपको हिंदी में बता दो अगर कोई पिंड है अगर कोई यहां से कोई फोर्स नहीं लगा जाएगा कि इसमें सित्य जूर्जा है जब तक यहां से कोई फोर्स नहीं लगेगा तब तक वह आगे की तरफ नहीं बढ़ेगा एक हम अगर कोई गते जूर्जा है अगर कोई ंमालिसे कोई यहां से यह मूब करता हुआ यहां इस दर की तरफ जा रहा है जब तक यहां पर ब्रेक नहीं लगा 2 Far यह यह खोई कोई रुकाबट नहीं होगी कोई ूर्जा नहीं लगेगी जब तक कोई फोर्स तब तक ब्रेक नहीं लगाएंगे तब तक नुटन का प्रिथम नियम है जब तक किसी बल पर वाहिप किसी पिंट पर वाहिपल नहीं लगा जाता है तब तक वह उसी गती में रहता है नहां रखेगा कोशन नमबर 14 है इंदक इनकेस स्टेट इमर्जेंसी डिकलियर इट नीट परल्यम एंट्री अप्रूबल आफ्टर अब्री अगर किसी राज में इमर्जेंसी इस्टेट इमर्जेंसी लगी हुई है यह पात्काल लगा हुए तो वह कितने कितने समय में अप्रूबल चाहिए से लेने कि अप्रूबल हमें चाहिए तो इसका सहित्तर होगा छे महीन है और यह आर्टिकल कि इंडियन कॉंस्टिक्रिशनल आर्टिकल 356 में दिया गया है आप आर्टिकल पढ़ सकते हैं 356 में अबर्जेंसी कही तरह कि हो सकती है तीन से तीन तरह की इसायत बताई गई है अबर्जेंसी कोशन नमबर 15 है अजीत बजाद इस एस्टेट बिच स्पोर्ट ऑप्शन से रहे हैं बैडमेंटन एडवेंचर स्पोर्ट क्रिकेट होकी इसका सहीत्तर होगा एडवेंचर स्पोर्ट साहसिक खेल जैसे हम बोल सकते हैं इसकी या फिर इसकी इंग से लेटें है अजीत बजाद एक एक बुजिनिसमेन है बजाद प्रूप आप से नहीं होंगे तो इसका सहीत्तर होगा एडवेंचर स्पोर्ट कुस्टन नमर 16 है इस एक बुक का नाम है फोप इन चैलेंज बाइड चैलेंज डेमक्रेसी इसकी तरह लिखेगे इसका सहीत्तर होगा डक्टर असुनी कुमार यह पूर्व ब्यूर्व क्रेट्स हैं यह पूर्व सरकारी अधिकारी है कापी मुझे पत पर यह रह चुके हैं सेंट्रल कभर्मेंट में बहुता है पहले आपको बताओंगा जैसे जैसे कोई प्लेन एरिया है उलका प्रेंड अगर आत्रिक से गिरता है तो वहाँ पर ड़ेत्व सा बन जाता है को गट्ड़ा वन जाता है चारओ त्रकत यहाँ पर बढ़े लएक यह बढ़े चारे बार बैक तologie से सही उतर होगा महरास्ट्रा द्यान रखेंगेगा क्रेटर लेक महरास्ट्रा को को स्वाइब नमबर 18 है आर्टिकल 356 इस डिलेटेड विडिये मैं आपको करवाया था पीशे बताया था इसका सही उतर होगा इमर्जेंशी इमर्जेंशी जिलेटेड होगा आपतकाल से कॉस्चन नमबर 19 है एक विड्व। क्रेंट का ये का लिजब धारा का इनिट क्या होगा विड्वद्भारा कि इस में आपते हैं एंप्यर कैलोरी वेलिशिटी वॉल्ट्स सहीतर होगा एंप्यर क्यों होगा एंप फूड लेते फूड लेते हैं उसके उर्जाम किसमें आपते हैं कैलोरी में बैलोसिटी बेग वोल्ट को माप बोल्ट होता है विदुद्विंबांतर का वोल्ट को लास्ट कोशन है हमारा 20 इंडिया स्टोप्ड ट्रेड विच कंट्री टूबाइप पामाइल भारत ने पामाइल किसे खरीदना बंद कर दिया है खरीदना बंद नहीं कर दिया एक्चली आपको इसके पीछे लॉजिक अभी बताऊंगा आप पहले इस कोशन को ज्यान दीजिए पाकिस्तान मलेशिया तुर्की और चाइना इसका सही तरोगा मलेशिया एक्चली भारत मले रिफाइंड रिफाइंड पाम उयल वाई करता है काफी बड़ा इंपोर्टर है इंडिया लेकिन मलेशिया ने हाली कि कुछ दिनों से भारत को नाराज करने वाले थे कस्मी रिस्यू पर भारत के इंटर्नल सी एए पर जो वहां के राश्ट्पती है उन्होंने कापी कुछ चली टिया और हम अपने यहां करेंगे अगर आपकर कर सकते हैं तो आप बिल्कुल करिए-एगर नहीं कर सकते हैं तो हम किसी और देखते हैं इसमें इंडिया मलेशिया को इंडियोनेस्या के साथ इंडोनेसिया के साथ रिप्लेस कर दिया इसे मलेसिया को काफी ट्रेड में नुक्सान होगा रोलेसिया को ये भी समझ में आएगा कि किसी भी देश के internal issues पर नहीं कमेंट करना चाहिए और यहाँ पर हुआ क्या है इस यहाँ पर साब साब इसलिए मना किया है क्योंकि Malaysia ASEAN country का एक member है और भारत ने इससे FTA deal sign की है Free Trade FTA that means Free Trade Agreement Free Trade Agreement sign किया हुआ है और इसमें palm oil भी आता है जिसमें भारत direct मना नहीं कर सकता इसलिए भारत ने बोला कि हमें crude palm oil चाहिए हम अपने यहां refine करेंगे और भारत ने से Indonesia के साथ replace कर दिया जिससे Indonesia की economy भी बूस्ट होगी और Indonesia भारत का का भी अच्छा मित्र भी है next next यह लाइन मेरे दोर लखी गए if you want to your rights then you should also know your duties अगर आप अपने मौलिक अधिकारों को चाहते हैं तो अपनी मौलिक कर्तब्यों को भी समझिए अगर आपको चाहिए कि हाँ यह मेरे अधिकार है तो आपको मौलिक ड्यूटी भी होता है आप राश्टिकारन के समय खड़े हो रात के समय झंडा ना फायरा है या फिर देश के देश के विकास में कुछ न कुछ तरह से अपना योगदान दे सके कैसा लगा आपको वीडियो कमेंट करिए सेर करिए सब्सक्राइब करिए चैनल को और मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ मैं बायोलाजी पर कुछ प्रेटिया बनाना चाहता हूँ अगर आप अगर आप कुछ इंट्रेस्ट है तो आप मेरे को कमेंट करके जरूब बताइए थैंक्यू बड़ी मसका आई